हेई फ्रेंट्स वेलकम दो दे चैनल वी बैग और गया इस आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं कुछ ऐसे अपडेट्स या फिर कहूं तो बहुत से ऐसे अपडेट्स है फ्रेंट्स यस बहुत से अपडेट्स आने वाले इस गेम के अंदर जो पूर अपडेट्स शेयर करने जा रहा हूं आपके साथ इस वीडियो में तो वीडियो द्यान से देखना और बहुत बहुत ज्यादा चीज़ें बड़ी भी बन सकती है क्योंकि एक अपडेट्स नहीं दो अपडेट्स नहीं तीन अपडेट्स आये आने वाले गेम के अंदर तो first of all मैं आपको शाथ share कर दूगी 0.175.0 APK Pokemon GO की available हो चुकिए तो आप चाहें तो उसे download कर सकते हैं मैंना link description में दे रखा है friends अब मैं आपको बताता हूँ updates के बारे में यान की first of all हमारा जो update निकल कर आ रहा है जो game के अंदर आने वाला है वो है remote reading को लेकर friends यस remote reading जब से game में आया तो हम थोड़ी gym battle sorry friends red battles कर सकते हैं game के अंदर अपने घर पर बैठे हुए भी लेकिन friends अब इसमें भी changes आने वाले यानि की अब आप invite कर सकते हैं friends को remote reading में yes friends मैं आपको बता दूँ कि वी रिजियोन जब release होगा यानि की shiny form में तब आपको five remote read pass मिलेंगे plus friends आप उसी दिन से friend को invite कर सकते हैं battle में यानि की अब अपने आप अपने friend के साथ battle करेंगे और बहुत से मुझे subscribers और viewers मुझे पूछ रहे थे कि bro ये कब update आएगा कि हम friend को invite कर सकते हैं तो friends वो उस समय अपडेट ने आया था लेकिन friends अब Pokemon Go ने वो अपडेट निकाल दिया है यानि कि वो बहुत बहुत जल्द आने वाला है कि आप अपने friends को invite कर सकें remote reading में and friends एक और अपडेट है वो है कि friends आप अब अपना pass save कर सकते हैं yes friends अगर आपने pass दिया यानि कि आप remote trading करने गए और वहां पर कोई आया नहीं यानि कि आपकी battle नहीं हुई तो आप remove कर सकते हैं उस gym से उस red battle से अपना pass यानि कि अपने pass फिर से वो pass ले सकते हैं तो friends बहुत से बहुत बड़ी update है यह personally मेरी favorite भी है क्योंकि बहुत से update है यह and friends next update की तरफ में जाता हूं तो अब वह गेलार फ्रॉम रिलीज हो गई है गेम के अंदर यानि कि गेलार के म्याउथ है डारू मुका है बहुत से पोकमों से जो गेलार रिजन में आने वाले इस गेम के अंदर तो and friends अब बढ़ता हूं में मेरी next update की तरफ जो है जेसी एंड जेम्स को लेकर yes friends जो हमारी main team rocket है या फिर कहीं तो शियरा अब यह जाने वाले हैं अब हमारी जेसी एंड जेम्स आने वाले तो बैटल लिंक का थोड़ा experience जेसा लग रहा है कि जीओ वानी की जगे हम जो बैटल करते थे अब उस जगे हम प्रोफेसर वीलो के साथ बैटल करेंगे तो यह देखना होगा की सब्डेट में क्या होता है लेकिन एक छोटा सब्डेट था तो मैंने सुच आपके साथ शेयर कर दूं and friends next जो आपडेट है और अब आने वाले बिल्कुल फ्री गिफ्ट आने वाले उसके थुरू अब आपडेट कर सकते हैं फ्री पोकी बॉल्स and फ्री इंसेंस जो next अपडेट है वो हमारा वो है friends को लेकर यानि की friends को लेकर बहुत से अपडेट आने वाले इस game के अंदर अब आप चेक कर सकते हैं खुद कि आपका player यानि कि फिर आपका friend online है या नहीं और अगर वो खेल रहा था game तो कितने hour ago खेल रहा था कि या कितने दिन पहले खेला था वो game वो सब अप चेक कर सकते हैं कि वो कितनी देर एक्टिव था इस game में प्लस आप चेक कर पाएंगे कि वो अभी खेल रहा है य या फिर अभी online है या नहीं तो यह बहुत बड़ा update है एक तो फ्रेंड्स को आप नॉर्मल अप search भी कर पाएंगे एक different way में कि great friend अलग, ultra friend अलग और best friend अलग इस ताइप साप select भी कर पाएंगे friends को और search कर पाएंगे plus friends जो next update है हमारा वो है daily pokemon encounter को लेकर यस फ्रेंड्स कर आएगा अपने हिसाब से जो रोज spawn होगा हमारे area में जहां पर हम अभी हमारी जो exact location होगी friends तो उस जगे से आप उसे catch कर सकते हैं वो कोई भी pokemon हो सकता है normal shiny भी हो सकता है तो वो अब यानि कि यह छोटा सा update है जो pokemon रोज एक pokemon को provide कर आएगा हमें and friends next update है वो है go battle league 2.0 को ल आने वाला है जिसके तुरू बहुत से changes आ जाएंगे उस game में प्लस हम battling का भी एक अलग ही improvement देख सकते हैं इस game में तो friends यह भी बहुत बड़ा update होने वाला इस game के अंदर हो friends next update है वो है हमारा ditto को लेकर यानि कि friends PV के अंदर भी अब हम डिक्टो यूज कर सकते हैं यानि कि डिक्टो का हम simple सा use करेंगे तो वो transformation हो जाएगा उसका यानि कि friends अगर मैंने यूज किया है simple सा डिक्टो और मेरे जो सामने वाला opponent है उसने यूज किया है Meryl को तो मेरा डिक्टो भी Meryl में change हो जाएगा जो एक बहुत ही unique feature सा लगता है मुझे तो PVP में भी अब यह देख आने वाले इस game में यह मेरी तरफ से तो यह last update था जो मैंने आपको बताया है और भी कुछ updates है वह बहुत minor updates है तो उनके उपर मैंने नहीं बताए क्योंकि वीडियो और भी बड़ी बन जाती and friends अगर आपको किसी भी update को लेकर एक fix video चाहिए हो तो मुझे जरूर बता देना मैं उस पर वीडियो बना दूँगा plus friends आपका कौन सा best update था इस game का जो भी मैंने बताया वो भी मुझे share करना comment box में and friends कैसे लगे यह सारे यह update वो जरूर प्लीज बताना तो देते रहना अपना ऐसा ही प्यार मिलता हूं next वीडियो में तब तक के लिए VBEC की तरफ से VBEC family क बढ़े